Hello everybody, I hope आप सब हेल्दी होंगे। मैं हूं आपकी biology educator Shivani ma'am. Welcome back to Magnet Brains, जो आपको प्रोवाइड कराता है kindergarten to class 12th her class her subject की क्वालिटी एजुकेशन, वो भी बिल्कुल फ्री। जी हाँ, आपने सही सुना, Magnet Brains प्रोवाइड कराता है अनपेड सब्सक्रिप्शन। आपको किसी भी क्लास किसी भी सब्जेक्ट को पढ़ने के लिए कोई भी पेड सब्सक्रिप्शन लेने की ज़रूरत नहीं है, चाहे वो CBSE बोर्ड हो, यूपी बोर्ड हो, बिहार बोर्ड हो या एमपी बोर्ड हो। आपको हर क्लास हर सब्जेक्ट के टॉपिक वाइज एक्सप्लेनेशंस मिलेंगे, साथ में मिलेंगे ढेर सारे प्रैक्टिस क्वेश्चंस। इतना ही नहीं, आप अवेल कर सकते हैं E-Notes एंड E-book, जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी है। तो चलते हैं आज की वीडियो की तरफ। आज की वीडियो हमारी class 12 biology chapter reproductive health, इस चैप्टर नंबर है 3 और इसमें हम कवर करेंगे Medical Termination of Pregnancy, जिसे हम MTP भी बोलते हैं। ठीक है, तो Medical Termination of Pregnancy को हम शॉर्ट फॉर्म में MTP कहते हैं। चलिए, तो हम इसमें क्या कवर करेंगे देखते हैं। अगर आपने हमारी प्रीवियस वीडियोस नहीं देखी है जिसमें हमने कवर कराया है आपका जो भी बर्थ कंट्रोल मेथड्स है, कौन-कौन सी बर्थ कंट्रोल मेथड्स होती है, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो पहले प्लीज़ वो वीडियो देख लीजिए, उसके बाद आप इस वीडियो को देखिए। चलिए तो स्टार्ट करें। चलिए, तो इंटरनेशनल और voluntary termination of pregnancy before full term is called medical termination of pregnancy. ठीक है, तो कैसी होती है? वॉलेंट्री होती है। कैसी होती है? वॉलेंटरी होती है। और कैसी होती है? इंटरनेशनल, मतलब ऐसा नहीं है कि सिर्फ इंडिया में होती है, इंटरनेशनल है ना। और इसे हम क्या बोलते हैं? Medical termination of pregnancy. क्या बोलते हैं? Medical termination of pregnancy या MTP. और इंड्यूस्ड abortion, और क्या बोल सकते हैं? इंड्यूस्ड abortion. ठीक है, तो यहाँ पर क्या करा रहे हैं? abortion करा रहे हैं, इसे हम क्या बोल रहे हैं? इंड्यूस्ड abortion. क्या क्लियर है? जल्दी बताइए, इतना पॉइंट क्लियर है या नहीं? अब देखिए, हर साल, हर साल करीबन 45 से 50 मिलियन एमटीपीज कराई जाती है वर्ल्ड में। कितनी? हर साल 45 से 50 मिलियन एमटीपीज कराई जाती है। ठीक है, या मैं बोलूं कि 1/5 of the total number of conceived pregnancy in the year, या मैं दूसरी भाषा में बोलूं कि जितनी pregnancy होती है, है ना, उसमें से जो 1/5 pregnancy है उसे क्या कराया जाता है? अबॉर्ट कराया जाता है। क्लियर है? तो ये समझ में आ गया कि देखिए, all over the world accounts to 1/5 of the total number of conceived pregnancy in year. ठीक है, तो हर साल जितनी pregnancy होती है उसमें से 1/5 pregnancy जो है उसको क्या कराया जाता है? अबॉर्ट कराया जाता है। क्या क्लियर है? जल्दी बताइए। अब नेक्स्ट पॉइंट जो है, whether to accept legalise MTP Whether to accept uh, accept or legalize MTP or not is being debated upon many countries due to emotional, ethical, religious and social issue involved in it. ठीक है, तो उस पर वॉर चल रहा है कि ये लीगलाइज है या नहीं है। बहुत सारी कंट्रीज जो है अभी उनके बीच में ये डिबेट है कि नहीं ये लीगलाइज है, कई बोलते हैं नहीं लीगलाइज नहीं है, अरे इसमें तो बच्चे की हत्या कर रहे हैं तो ये कैसे लीगलाइज हो सकती है। तो ये सारे प्रॉब्लम्स आ रही है। क्यों? क्योंकि लोगों के इमोशन जुड़े रहते हैं pregnancy से, है ना, एथिकल्स है, रिलीजियस है कि भाई किसी का आ, बच्चे की जान लेनी, ठीक है, क्या है, एक गुनाह है, एक पाप है। तो बहुत सारी क्या है इसमें सोशल इश्यूज आ रहे हैं। तो कई लोग इसे लीगल बोलते हैं, कई लोग लीगल नहीं बोलते। बहुत कंट्रीज में ऐसा क्या चल रहा है, डिबेट चल रहा है। क्या क्लियर है या नहीं, जल्दी बताइए। तो इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए फटाफट। चलिए, I hope आपने इसका स्क्रीनशॉट ले लिया होगा और हम आगे बढ़ सकते हैं। तो देखिए, government of India legalised MTP in 1971। तो इंडिया में MTP लीगलाइज है, है ना। अब मैं कंडीशन बोलूंगी कब लीगलाइज, है ना, उसकी कोई लीगल है तो उसका कुछ ना कुछ तो आ, ऐसे राय रूल्स होंगे ना कि कब लीगल है। ऐसा थोड़ी ना कि भाई आप बस बच्चे मारते जाओ और ये लीगल है, नहीं ना। चलिए, तो यहाँ पर इंडिया में MTP जो है वो लीगल हुई है कब, उन्नीस सौ किसमें, सेवेंटी वन में, किसमें, उन्नीस सौ सेवन, नाइनटीन सेवेंटी वन में, किसमें, 1971 या 1971 में, ठीक है, with some strict condition to avoid its misuse. तो वही वाली बात होगी ना, मैंने बोला कुछ तो रूल्स होंगे। लीगलाइज की है इसका मतलब ये नहीं है कि आप बच्चे की जान लेते रहो, है ना। तो इसके कुछ रूल्स है, कुछ कंडीशंस है, इसका आ, क्यों है ये कंडीशन की कोई मिसयूज ना हो MTP का। क्या क्लियर है? तो समझ में आ रहा है। अब देखिए क्या है, such restrictions are all the more important to check indiscriminate and illegal female feticide which are reported to the high uh, in India। ठीक है, अब इंडिया की हम बात करें तो इंडिया में क्या होता है, uh, आजकल तो है ना सब चीज़ देखो लीगल होती है नहीं होती है वो बात अलग होती है, बट चोरी छुपे सब चीज़ें चलती है, है ना, ये आपको भी पता है मुझे भी पता है, ठीक है। तो क्या है, जैसे एमनियोसेंटेसिस की बात करें वो बैन है, है ना। बैन कब है, जब आप क्या करें आ, आ, बच्चे का सेक्स डिटर्मिनेशन में ये क्या है, बैन है, ठीक है, कि आप बच्चे का सेक्स डिटर्मिनेशन नहीं कर सकते एमनियोसेंटेसिस से, ठीक है। बट एमनियोसेंटेसिस होती है, क्यों होती है, क्योंकि जो जेनेटिकल डिसऑर्डर्स है वो पता कर सके, है ना, कि बच्चे में कोई म्यूटेशन तो नहीं है जिसके वजह से उसे आगे प्रॉब्लम हो। तो क्या वो म्यूटेशन अगर पहले जल्दी से देख लिया जाए, रिकॉग्नाइज कर लिया जाए, तो हम उसे जल्दी से एम्ब्रियोनिक स्टेज में हम उसे करेक्ट कर सकते हैं, क्योंकि एम्ब्रियोनिक स्टेज में करेक्ट होता है, ठीक है। तो वो उस लिए थी, बट उसको बैन किया गया क्यों? क्योंकि उसका काफ़ी ज़्यादा मिसयूज़ करने लगे थे, है ना। अभी बंद नहीं है, मतलब उसका जो इलीगल यूज़ भी करने लगे थे, उसलिए उसको क्या कर दिया, काफ़ी ज़्यादा थोड़ा सा स्ट्रिक्ट रूल कर दिए, है ना, कि आप कब करा सकते हो कब नहीं करा सकते। और उसका सीधा ये है कि फीमेल या मेल सेक्स पता करने के लिए, चाइल्ड का मेल या फीमेल सेक्स पता करने के लिए ये क्या है, नहीं है, बैन है ये, ठीक है। और यहाँ पर क्या है, जो mtp है वो लीगलाइज्ड है, इंडिया में लीगलाइज्ड है, बट इसकी कुछ कंडीशन है, स्ट्रिक्ट कंडीशंस है जिन्हें फॉलो करना है। क्यों? क्योंकि mtp का भी मिसयूज हो रहा है। क्या क्लियर है? कैसे मिसयूज हो रहा है? तो इंडिया में क्या है, पता कर लेते हैं कि बच्चा का, बच्चे का सेक्स क्या है, मेल है या फीमेल है बच्चा, ठीक है, आ, मतलब गर्ल है या बॉय है। अगर ये पता कर लेते हैं तो पता चला है फीमेल फीटिसाइड बहुत ज़्यादा हो रहा है। बच्चे को अगर पता चल रहा है कि इंडिया की फैमिली में जो पेट में है वो लड़की है, ठीक है, तो क्या कर दिया जाता है, उसको अबॉर्ट करा दिया जाता है, मार दिया जाता है, ठीक है। बोलते हैं कि नहीं बस हमें नहीं चाहिए, आप उसे अबॉर्ट कर दीजिए, ठीक है, abortion करा दीजिए, ठीक है। तो ये वाली सारी चीज़ें चलती है, इसीलिए क्या है, इसके कुछ रूल्स एंड कंडीशंस है जो आपको फॉलो करने होते हैं। क्या क्लियर है? अब देखिए why MTP, obviously the answer is to get rid of, है ना। MTP क्यों कराते हैं? ऑब्वियसली क्यों कराते हैं? क्योंकि हम क्या चाहते हैं, हम नहीं चाहते कि अनवांटेड pregnancy हो, है ना। अनवांटेड pregnancy से rid get off get rid of मतलब कि हम उससे छुटकारा पाना चाहते हैं, है ना। तो देखिए यहाँ पर क्या बोल रहे हैं, obviously the answer is to get rid of unwanted pregnancy either due to casual unprotected intercourse. चलिए हुआ क्या भाई, आ, जैसे मेल और फीमेल पार्टनर के बीच में क्या हुआ, अनप्रोटेक्टेड सेक्स हुआ, ठीक है, बट वो नहीं चाह रहे थे कि बेबी हो, है ना, तो अनप्रोटेक्टेड सेक्स की वजह से जो फीमेल है वो कंसीव कर गई, तो इस कंडीशन में ये लीगल है, ठीक है। दूसरा failure of the contraceptive use. अब क्या हुआ भाई, जो फीमेल है या मेल है कॉन्ट्रासेप्शन यूज़ कर रहे थे, कॉन्ट्रासेप्टिव यूज़ कर रहे थे ना, कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड्स यूज़ कर रहे थे, बट उसका फेलियर हो गया। अब फेलियर हो गया तो उसकी वजह से क्या, जो फीमेल उसने कंसीव कर लिया, तो इस कंडीशन में क्या है, लीगल है, ठीक है। एंड you during coitus और रेप्स, ठीक है, तो रेप्स के दौरान पर है ना, किसी फीमेल के साथ रेप हो जाता है जो कि क्या है, इलीगल है, तो इस टाइम पे जो uh, uh, अगर बच्चे जो फीमेल है वो कंसीव कर जाती है, ठीक है, तो उस टाइम पे उसके लिए MTP जो है वो लीगल है, ठीक है, वो अबॉर्ट करा सकती है उस बच्चे को। क्या क्लियर है या नहीं? तो क्या क्या इसके रूल्स है, कंडीशंस है, कौन कौन सी कंडीशन में MTP जो है वो लीगलाइज है, समझ में आ गया? जल्दी बताइए क्या समझ में आ गया? अनप्रोटेक्टेड सेक्स और क्या होना, और आपका जो आप कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड यूज़ कर रहे थे उसके फेलियर के वजह से कंसीव करना या रेप या कैजुअल जो सेक्स है उसके वजह से अगर होता है, ठीक है, तो ये लीगल है। क्या समझ में आया? जल्दी बताइए, क्या समझ में आया या नहीं? तो I hope आपको इतना समझ में आ गया होगा। चलिए तो आगे बढ़े, क्या क्या आगे बढ़े? चलिए आगे बढ़ते हैं। अब देखिए, MTP are also essential in certain cases where continuation of pregnancy could be harmful or even fatal either to the mother or to the fetus or both, ठीक है। इस कंडीशन में mtp जो है, इस कंडीशन में भी क्या है, लीगलाइज है। कौन सी कंडीशन में? अगर देखो आ, क्या हो रहा है, कंटिन्यू pregnancy हो रही, पता चला कि इस साल जो फीमेल थी वो प्रेग्नेंट थी, उसने बच्चे को बर्थ दिया और लैक्टेशनल पीरियड ही चल रहा था और उसके बीच में, ठीक है, खत्म होते होते वो प्रेग्नेंट हो गई फिर से, ठीक है। अब प्रेग्नेंट हो गई तो ऐसे कंटिन्यूएशन में उसकी क्या है, बेबी है। अब क्या है, जो फीमेल है उसकी बॉडी हील ही नहीं कर पाई है ना, अभी हील ही नहीं कर पाई है और फिर से वो कंसीव कर गई। तो क्या है, इससे क्या है, अगर मदर को नुकसान है, मदर की लाइफ को अगर खतरा है या बच्चे की लाइफ को खतरा है या दोनों की लाइफ को खतरा है, तो इस कंडीशन में डॉक्टर्स क्या करते हैं, क्या प्रिस्क्राइब करते हैं या क्या प्रेफर करते हैं आपको कि इस कंडीशन में आप क्या करा दीजिए, abortion करा दीजिए, नहीं तो बच्चे की जान को खतरा है, माँ की जान को खतरा है या दोनों की जान को खतरा है। क्या समझ में आया, जल्दी बताइए। तो इस कंडीशन में भी क्या है, mtp लीगलाइज है, ठीक है। अब बात आती है कि mtp जो है वो कब सेफ है, है ना, pregnancy के किस ड्यूरेशन में mtp जो है वो सेफ है, है ना। ऐसा थोड़ी ना है कि आप पता चल रहा है एट मंथ pregnancy के एट्थ मंथ में mtp कराओ, नहीं भाई, उस टाइम पे प्रॉपर बेबी जो है डेवलप हो जाता है मदर के वोम में, बस वो निकलने के लिए रेडी रहता है, तो उस कंडीशन में नहीं कर सकते, है ना। तो देखते हैं कब ये क्या है, सेफ है। MTP is considered relatively relatively safe during the first trimester. First trimester का मतलब होता है जो pregnancy है उसके पहले तीन महीनों में, है ना, फर्स्ट थ्री मंथ में जो mtp है वो क्या है, सेफ है। क्या है, सेफ है, ठीक है। It means up to twelve week of pregnancy, है ना। हर महीने में चार वीक होते हैं, तो वैसे बारह, तीन महीने में कितने वीक हो गए, बारह वीक, तो हर, ठीक है। तो ये कब सेफ है, रिलेटिवली कब सेफ है, इनिशियल थ्री मंथ्स में, या बोलें कि फर्स्ट ट्राइमेस्टर में जो mtp है वो क्या है, सेफ है, ठीक है। Second trimester abortion are much more riskier, ठीक है। लोग करा जरूर लेते हैं बट इसके रिस्क बहुत ज़्यादा है, ठीक है। इस कंडीशन में हो सकता है कि मदर की डेथ हो जाए, है ना। अब बच्चा तो आप अबॉर्ट करा रहे हो तो सिंपल सी बात है कि आपको नहीं चाहिए वो मरे, या जिए उसका तो कोई वही नहीं है। But second try second trimester में मतलब फोर फाइव सिक्स मंथ में क्या होता है, जो mtp कराते हैं वो ज़्यादा रिस्की होती है। कई बार ये होता है कि फीमेल की जान चली जाती है। क्या क्लियर है, समझ में आया? चलिए, तो one distribute disturbing trend observed in that the majority of MTP are performed illegally by unqualified quacks which are not only unsafe but could be fatal too. ठीक है, वही वाली बात होती है, झोला छाप डॉक्टर जो होते हैं ना वो क्या कर देते हैं, abortion कर देते हैं। और ये क्या हो रहा है, इलीगल होता है। अच्छे खासे उसमें जो बैठे हुए हैं हॉस्पिटल में बड़े बड़े रेप्यूटेटेड डॉक्टर जो होते हैं वो ऐसा नहीं करते क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा रिस्क है। ठीक है, गवर्नमेंट को अगर पता चल गया, अगर मेडिकल टीम को ये पता चल गया तो उनका लाइसेंस जा सकता है, ठीक है, उनके ऊपर केस हो सकता है, तो ये बचते हैं, है ना। आप या तो उनको लीगल कुछ मतलब ऐसा रीज़न दो जब कर रहे हैं, ठीक है। और बट ये जो mtp है काफ़ी ज़्यादा इलीगली करी जा रही है और इनको करने वाले झोला छाप डॉक्टर्स होते हैं। कौन होते हैं? झोला छाप डॉक्टर। और ये क्या होती है, अनसेफ ही नहीं होती, है ना, ये अनसेफ ही नहीं होती, इसकी वजह से कई बार फीमेल की क्या हो जाती है, जान भी चली जाती है, है ना। समझ में आया कि नहीं? पता चले गलत कर दी और जो फीमेल है बेचारी कराने कुछ और आई थी, हो कुछ और गया, ऐसी वाली कंडीशन बन जाती है। क्या क्लियर है या नहीं, जल्दी बताइए। तो इतना क्लियर हुआ या नहीं? चलिए, I hope आपने इतना समझ लिया होगा अच्छे से और हम आगे बढ़ते हैं। तो देखिए आगे क्या बोल रहा है, another dangerous trend is the misuse of amniocentesis to determine the sex of unborn child. क्या मैंने पहले ही बोल दिया था कि एमनियोसेंटेसिस का भी क्या किया जा रहा है, बहुत ज़्यादा मिसयूज किया जा रहा है इंडिया में। कैसे मिसयूज किया जा रहा है? क्योंकि जो एमनियोसेंटेसिस से जो बच्चा है, जो फीटस है, उसका सेक्स भी पता किया जा सकता है, ठीक है। तो लोग क्या कर रहे हैं, जेनेटिक डिसऑर्डर या जो डिसीज है उनके बारे में तो जानने की अलग ही चीज़ हो गई, है ना। उसके अलावा क्या कर रहे हैं कि भाई जो सपोज कोई कपल है, उसके दो बच्चियां हैं, ठीक है, और वो बच्ची नहीं चाहता है, तो वो क्या कर रहा है, वो चाहता है कि नहीं हम इसे अबॉर्ट कराएंगे, ठीक है। क्यों अबॉर्ट कराएंगे? क्योंकि ये फीमेल है, हाँ, और हमें एक और लड़की नहीं चाहिए, या हमें लड़की चाहिए ही नहीं, हमें तो बस सिर्फ क्या चाहिए, हमारे घर का वंश चाहिए, लड़का चाहिए। तो ऐसी जो सोच है उस वजह से क्या हो रही है, इंडिया में इसका भी काफ़ी ज़्यादा मिसयूज़ हो रहा है। क्या क्लियर है? तो MTP प्लस एमनियोसेंटेसिस दोनों का बहुत ज़्यादा मिसयूज़ हो रहा है। एमनियोसेंटेसिस से क्या किया, पता किया कि सेक्स क्या है बच्चे का, अब सेक्स पता चल गया तो क्या करेंगे, करवाएंगे, mtp कराएंगे। क्या समझ में आया? अब देखिए, frequently if the foetus is found to be female it is followed by MTP. वही वाली बात हो गई कि आपको पता चल गया कि जो बच्ची है, वो जो फीटस है वो क्या है, फीमेल है, तो क्या कर देंगे, उसके बाद क्या करा देंगे, MTP followed by मतलब उसके बाद क्या करा देंगे, MTP करा देंगे। This is totally against what is legal, ठीक है, ये टोटली अगेंस्ट है, है ना, कि भाई ऐसा नहीं करना, वही वाली बात होगी ना, कंडीशंस दी थी, ये तो कंडीशन के अलग है, है ना, तो ये क्या है, टोटली इलीगल है, जो कि काफ़ी धड़ल्ले से चल रही है। क्या क्लियर है, समझ में आया? काफ़ी जो अच्छे खासे रेप्यूटेड हॉस्पिटल्स भी होते हैं, ठीक है, मैं ब-, उन बातों की, अ, जो लोग, अ, जो डॉक्टर्स अच्छे से फॉलो करते हैं उनकी बात नहीं कर रही, कुछ ऐसे हॉस्पिटल्स भी होते हैं जहाँ पर ये चीज़ें चोरी छुपे होती है, पता चल रहा है बाहर पे बोर्ड लगा हुआ है कि ये चीज़ें क्या है, अ, मतलब बैन है, गलत है, तो यहाँ पर भ्रूण वो लिंग का वो नहीं किया जाता, बट फिर भी होती है, ठीक है, वही वाले बात है ना, अ, पर क्या बोलते हैं उसको, चलो कुछ नहीं, आ जाओ इधर। Such practices should be avoided because the, uh, these are dangerous both for the young mother and for the fetus, ठीक है। चलिए, तो ये जो है, ये प्रैक्टिसेस जो है ये अवॉइड करनी चाहिए। क्यों अवॉइड करनी चाहिए? क्योंकि ये जो है बच्चे के लिए भी खतरनाक है और मदर के लिए भी खतरनाक है, ठीक है। चलिए, इतना समझ में आया या नहीं बताइए, जल्दी बताइए क्या समझ में आया या नहीं। अब देखिए, effective counselling on the need to avoid unprotected coitus and the risk factor involved in illegal abortion as such as providing more health care facilities could reverse the mention unhealthy trend. क्या क्लियर है? तो इन्होंने क्या बोला, इफेक्टिव काउंसलिंग होनी चाहिए कि भाई आपको ध्यान रखना है, अनप्रोटेक्ट, अगर आप नहीं चाहते कि कंसीव करो तो अनप्रोटेक्टेड सेक्स से बचो, ठीक है। इसमें क्या है, रिस्क है, इलीगल जो abortion करा रहे हैं उसमें क्या-क्या प्रॉब्लम्स फेस कराते हैं, ठीक है, क्या होता है, सारी सब ओवरऑल चीज़ों को क्या करा जाता है, काउंसलिंग चलती है। उसके लिए क्या चलती है, काउंसलिंग चलती है, समझाया जाता है, ठीक है, कि कपल्स को समझाया जा रहा है कि भाई ये कराओगे तो इसके ये, ये साइड इफ़ेक्ट्स है, क्या होगा आगे चल के आपके साथ ये हो सकता है। ये भी बोल देते हैं कि अब अगर ऐसा हुआ तो फीमेल आगे कंसीव नहीं कर पाएगी, सब बहुत सारी बातें समझाई जाती है, क्लियर है। जो जो भी रिस्क होते हैं वो सारे रिस्क समझाए जाते हैं, ठीक है। तो ये वीडियो हम यहीं पर समाप्त करते हैं। Thank you so much. Video अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए एंड कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो आप हमें हमारे यूट्यूब चैनल पर तो ऑलरेडी फॉलो कर रहे होंगे ऐसा मैं सोच रही हूँ, अगर नहीं कर रहे तो प्लीज़ जल्दी से फॉलो कर लीजिए एंड बेल आइकन को क्लिक कर दीजिए, जिससे सारी की सारी अपडेट्स आपको टाइम पर मिल सके, जिससे सारी की सारी वीडियोस आप टाइम पर देख सके, Biology, फिजिक्स, केमिस्ट्री या मैथमेटिक्स। तो आप सारी वीडियोस टाइम पे देखें और अपना सिलेबस बिल्कुल मेंटेन करके रखें डेली बेसिस पर। इसके अलावा हमारा ऑफिशियल वेबसाइट भी है, that is W W dot magnet brains dot com. आप हमें वहाँ पर भी फॉलो कर सकते हैं। आप फॉलो कर सकते हैं हमारे सोशल मीडिया हैंडल्स पर, जो कि है इंस्टाग्राम, टेलीग्राम, ट्विटर, व्हाट्सएप। और इसके अलावा आप अवेल कर सकते हैं E-Notes एंड E-book की फैसिलिटी, जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी है। तो चलते हैं हमारे टॉप कोर्सेज की तरफ। ये है हमारे टॉप कोर्सेज जो कि आपको हिंदी मीडियम चैनल और इंग्लिश मीडियम चैनल पर सेपरेट मिलेंगे। Separate teacher Hindi medium channel पर पढ़ाते हैं, separate teacher English medium channel पर पढ़ाते हैं। बात आती है चैनल्स पर कौन-कौन से कोर्सेज अवेलेबल है, तो इन चैनल पर CBSE बोर्ड, CBSE बोर्ड के अलावा स्टेट बोर्ड्स की तैयारी भी की जाती है, जैसे कि Delhi board, Bihar board, UP board, MP board and Rajasthan board. इसके अलावा Vedic math crash course and spoken English, ये सारे के सारे कोर्सेज आपको हाई क्वालिटी एजुकेशन के साथ 100% फ्री में मिलते हैं। जी हाँ, आपने सही सुना, Magnet Brains प्रोवाइड कराता है अनपेड सब्सक्रिप्शन। आपको किसी भी क्लास, किसी भी सब्जेक्ट को पढ़ने के लिए कोई भी पेड सब्सक्रिप्शन लेने की ज़रूरत नहीं, आप शिक्षा लेने के लिए पैसा देने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।